साथियों, हमारे अतीत की विरासतें हमारे वर्तमान को दिशा देती है, हमें बेहतर भविष्य घड़ने के लिए प्रेरित करती है। इसलिए आज देश अपने इतिहास को, अपने अतीत को ऊर्जा के जागृत स्रोत के रूप में अनुभव करता है। आपको वो समय भी याद होगा जब हमारे यहां आए दिन प्राचीन मंदिरों की मूर्तियां चोरी होने की खबरें आती थी। हमारी कलाकृतियां बेधड़क विदेशों में स्मगल होती थी, जैसे उनकी कोई अहमियत ही नहीं थी। लेकिन अब भारत की उन धरोहरों को वापस लाया जा रहा है। और अभी हमारे किशन रेड्डी जी ने विस्तार से उसका वर्णन भी किया है। दो दिन पहले ही ऑस्ट्रेलिया ने दर्जनों ऐसी मूर्तियां, पेंटिंग्स और दूसरी कलाकृतियां भारत को सौंपी हैं। इनमें से अनेक पश्चिम बंगाल से संबंधित है। पिछले साल भारत को अमेरिका ने भी लगभग डेढ़ सौ कलाकृतियां लौटाई थी। जब देश का सामर्थ्य बढ़ता है, जब दो देशों के बीच अपनत्व बढ़ता है, तो इस तरह अनेकों उदाहरण सामने आते हैं। आप इसका अंदाजा इसी से लगा सकते हैं कि 2014 से पहले के कई दशकों में सिर्फ दर्जन भर प्रतिमाओं को ही भारत लाया जा सका था, लेकिन बीते सात सालों में ये संख्या सवा दो सौ से भी अधिक हो चुकी है। अपनी संस्कृति, अपनी सभ्यता की ये निशानियां भारत की वर्तमान और भावी पीढ़ी को निरंतर प्रेरित करें, इसी दिशा में ये एक बहुत बड़ा प्रयास है।